एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है परीक्षा में पूछे जाने वाले जीके का प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसमें हम सब तेरह अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। चलिए पहला क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे हम सब। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप सब। अगर आपको इस सब का पीडीएफ चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जल्दी से ज्वाइन कर लें और फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ पा सकते हैं। पहला प्रश्न, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार क्या था? आपके ऑप्शन है first number Harrod Domar model, दूसरा है महालनोबिस मॉडल, तीसरा है दादा भाई नौरोजी मॉडल और चौथा है जेएल नेहरू मॉडल। तो पहला का सही आंसर क्या हो जाएगा, आपको पहले अटेम्प्ट करना है। तो पहला का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर हैरोड डोमर मॉडल। पहली पंचवर्षीय योजना हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। पहली पंचवर्षीय योजना के संदर्भ में क्या प्रश्न बनते हैं देखिए। यह योजना एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को प्रारंभ हुई। अंतिम रूप से यह दिसंबर उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ था। इस योजना में कृषि सिंचाई विद्युत परियोजना को प्राथमिकता दी गई थी। तो पहला प्रश्न यही बनेगा कि कृषि को प्राथमिकता कौन से पंचवर्षीय योजना में दी गई थी, तो आंसर हो जाएगा पहला। इस योजना में लक्ष्य रखा गया था जीडीपी ग्रोथ का दो दशमलव एक प्रतिशत, लेकिन हम सब जीडीपी ग्रोथ जितना लक्ष्य रखा गया था उससे कहीं अधिक वृद्धि किए, यानी तीन दशमलव छह वृद्धि रहा हम सबका। इस योजना के अंतर्गत यानी इस योजना के दौरान, ये पंचवर्षीय पांच साल का जो योजना था, इस पांच साल के योजना के दौरान क्या-क्या काम हुए, तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत हुई उन्नीस सौ बावन, राष्ट्रीय प्रसार सेवा की शुरुआत हुई उन्नीस सौ तिरपन। इसके अलावा भाखड़ा नांगल डैम, दामोदर घाटी डैम और हीराकुंड परियोजना, ये सारे कार्य हुए हैं पहली पंचवर्षीय योजना के तहत। तो हम सब एक वीडियो में तीसरा पंचवर्षीय योजना पढ़े थे और इस वाले वीडियो में हम सब पहला पंचवर्षीय योजना पढ़ लिए। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं हम सब। भारत में न्यायिक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर वॉरेन हेस्टिंग, दूसरा है लॉर्ड कॉर्नवालिस, तीसरा है लॉर्ड विलियम बेंटिंक और चौथा है लॉर्ड नॉर्थब्रुक। तो दूसरा का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर वॉरेन हेस्टिंग्स। आइए जानते हैं वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में। यह बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे। वॉरेन हेस्टिंग्स को भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता माना जाता है। यह पहला गवर्नर जनरल था जिस पर इंग्लैंड लौटने पर महाभियोग चलाया गया था। तो ये सारे क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम में। उन्नीस सॉरी सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स के साथ मिलकर एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना इन्होंने की थी। इसने प्रत्येक जिले में सर्वप्रथम एक दीवानी तथा एक फौजदारी न्यायालय की स्थापना की, इसलिए इसे न्यायिक सेवा का जन्मदाता कहा जाता है। तो ये पांच पॉइंट जरूर वॉरेन हेस्टिंग्स से याद रखिए, बार बार एग्जाम में रिपीट होता है। क्वेश्चन नंबर तीसरा, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुच्छेद बाईस, दूसरा अनुच्छेद बीस, तीसरा अनुच्छेद इक्कीस और चौथा अनुच्छेद तेईस। तो तीसरा का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर अनुच्छेद इक्कीस। चार आर्टिकल किससे रिलेटेड है इसको भी जान लेते हैं। तो अनुच्छेद इक्कीस हो गया आपका प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। अनुच्छेद बीस है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। अनुच्छेद बाईस है कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण। अनुच्छेद तेईस है मानव दुर्व्यवहार व बलात् श्रम का निषेध। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे ये चारों आर्टिकल। वैसे मैं आर्टिकल से रिलेटेड वीडियो जल्दी शुरू करने वाला हूं, तो हम सब डेली दस आर्टिकल करेंगे और अगले तीस दिनों में हम सब सारा आर्टिकल पढ़ जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, किसी राज्य के लोक सेवा आयोग के कार्यों को निम्नलिखित में से किसी एक अनुमोदन से संघ लोक सेवा आयोग को सौंपा जा सकता है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर संबंधित राज्य के राज्यपाल, दूसरा है संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री, तीसरा है प्रधानमंत्री और चौथा है भारत के राष्ट्रपति। तो फोर का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, भारत के राष्ट्रपति। आइए संघ लोक सेवा आयोग से कुछ समझते हैं हम सब। अनुच्छेद 315(4 क्या कहता है? अनुच्छेद 315(4 के तहत राज्यपाल की सिफारिश पर राष्ट्रपति के अनुमोदन से किसी राज्य लोक सेवा आयोग के कार्यों को संघ लोक सेवा आयोग को सौंपा जा सकता है। संविधान के भाग 14 में अनुच्छेद 315 से अनुच्छेद 323 तक लोक सेवा आयोग के बारे में उपबंध है। भारत के राष्ट्रपति संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के अध्यक्ष एवं अन्य सदस्यों को नियुक्त करता है। संघ लोक सेवा के अध्यक्ष एवं सदस्य छह वर्ष की अवधि या पैंसठ वर्ष की आयु तक रह सकते हैं, उसके बाद रिटायर हो जाते हैं। संघ लोक सेवा आयोग अध्यक्ष अपना त्यागपत्र भारत के राष्ट्रपति को देता है। और वहीं पे अगर स्टेट पीसीएस की बात करें तो राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य छह वर्ष या बासठ वर्ष की आयु तक रहते हैं। देखिए यूपीएससी के अध्यक्ष या अन्य सदस्य पैंसठ वर्ष तक रहते हैं, स्टेट पीसीएस के अध्यक्ष एवं अन्य सदस्य बासठ वर्ष की आयु तक रहते हैं और उसके बाद फिर क्या होता है, रिटायरमेंट हो जाता है, रिटायर ले लेते हैं और अपना त्यागपत्र किनको देते हैं राज्य लोक सेवा के सदस्य, तो राज्य के राज्यपाल को देते हैं। जैसे Bihar, Bihar राज्य लोक सेवा आयोग किसको देगा, अध्यक्ष जो है वो राज्यपाल को देंगे अपना त्यागपत्र, सिंपल सा बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस बौद्ध संगीति में अनुशासन को लेकर मतभेद के कारण बौद्ध संघ स्थाविर एवं महासंघिक में विभाजित हो गया था? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर प्रथम, दूसरा है द्वितीय, तीसरा है तृतीय और चौथा है चतुर्थ। तो सिक्स का सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा नंबर द्वितीय। फाइव नंबर क्वेश्चन छूट गया तो इसके बाद मैं डाल देता हूं, ठीक है, तो देख लीजिए इसका आंसर हो गया दूसरा। चार बौद्ध संगीति हुए थे, चारों का आपको नाम याद रखना है। प्रथम हुआ था राजगीर में चार सौ तिरासी ईसापूर्व में, इसके अध्यक्ष थे महाकश्यप और किसके शासनकाल में हुआ था तो अजातशत्रु। ये पांचों चीज याद रहना चाहिए। दूसरा हुआ था वैशाली में तीन सौ तिरासी ईसापूर्व में, साबक मीर अध्यक्ष थे और काला अशोक के काल में हुआ था। तृतीय हुआ था पाटलिपुत्र में दो सौ इक्यावन ईसापूर्व, मोगलीपुत्र तिस्यम यहाँ के अध्यक्ष थे और अशोक के शासनकाल में हुआ था। चतुर्थ हो गया कुंडल लवन ईस्वी की प्रथम शताब्दी में, अध्यक्ष थे वसुमित्र और किसके शासनकाल में हुआ था तो कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। ये चारों बौद्ध संहिति से बार बार प्रश्न आपके एग्जाम में उठाकर देगा, आप देख लीजिएगा जब आप Bihar ssc का एग्जाम देकर आएंगे या रेलवे का देकर आएंगे या कोई भी शिफ्ट में जरूर इस, इससे रिलेटेड आपका प्रश्न बनता ही बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आप क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिनों की पूर्व सूचना आवश्यक है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर इक्कीस दिन, दूसरा है तीस दिन, तीसरा है पैंतालीस दिन और चौथा है फोर्टीन डेज यानी चौदह दिन।
तो पांच का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, चौदह दिन। बस ये वाला सीरीज अगर आप ईमानदारी पूर्वक करते होंगे एक्सप्लेनेशन के साथ, ये नहीं कि सिर्फ आप ऑप्शन पढ़ के आंसर टिक कर देते होंगे और वीडियो को स्किप कर देते होंगे। अगर ईमानदारी पूर्वक कार्य करते होंगे, मेहनत करके लिखते होंगे, नोट डाउन करते होंगे तो आपका रिजल्ट जरूर आएगा। जीके में खास करके बहुत जबरदस्त नंबर आने वाला है, ठीक है। चलिए इससे रिलेटेड देखते हैं हम सब क्या। तो अनुच्छेद इकसठ याद रखेंगे। अनुच्छेद इकसठ के अनुसार राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद द्वारा चलाई जाने वाली अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है। महाभियोग चलाने से पूर्व राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले बताया जाता है। अनुच्छेद बावन क्या कहता है? भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन क्या कहता है? संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। तो संसद चूंकि विधि बनाता है इसलिए संसद को बोलते हैं विधायिका, ठीक है। इस विधायिका को कौन काम करवाएगा, सरकार को कौन कार्य करने को मजबूर करेगा? तो राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति हो जाता है कार्यपालिका। अनुच्छेद चौवन के अनुसार राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचन मंडल द्वारा होता है जिसमें निम्न शामिल होता है, क्या क्या? तो संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, लोकसभा और राज्यसभा के, राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, और तीसरा है सत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली एवं पुडुचेरी के निर्वाचित सदस्य भी शामिल होते हैं। यानी ये तीन लोग शामिल होते हैं किसके इलेक्शन में? तो राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, और वोटिंग करते हैं, ठीक है। हम सब राष्ट्रपति का वोटिंग नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, सातवां नंबर, एराविकुलम नेशनल पार्क किस राज्य में है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर महाराष्ट्र, दूसरा है तमिलनाडु, तीसरा है केरल और चौथा है उत्तराखंड। तो सेवन का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर केरल। चलिए केरल से रिलेटेड क्या प्रश्न बनते हैं इस टाइप के, तो केरल का पहले हम सब नेशनल पार्क देख लेते हैं, ठीक है। तो के, केरल नेशनल पार्क क्या क्या है? Anamudi Shola national park, Mathikettan Shola national park, Pampadum Shola national park, Maun घाटी जिसको साइलेंट वैली बोलते हैं national park, Periyar national park, ठीक है। ये तो नेशनल पार्क हो गया। केरल में एलिफेंट रिजर्व भी है जिसमें है वायनाड, अनामुदी, नीलांबर और पेरियार, ये सारे एलिफेंट रिजर्व हो गए। केरल में बाघ अभ्यारण्य भी है जिसको टाइगर रिजर्व हम सब बोलते हैं। पेरियार और परम्बिकुलम ये टाइगर रिजर्व है, बाघ अभ्यारण्य है केरल में। केरल में बर्ड सेंचुरी भी है, तो बर्ड सेंचुरी की अगर बात करें तो कुमारकोम पक्षी अभ्यारण्य, कंदलुंडी पक्षी अभ्यारण्य, चुलतूर मयूर पक्षी अभ्यारण्य, मंगलम बर्ड सेंचुरी और थाटेकट या सलीम अली बर्ड सेंचुरी। तो ये सारा हम सब देख लिए, जिसमें से कुछ भी पूछेगा आपसे, नेशनल पार्क पूछ सकता है, एलिफेंट रिजर्व पूछ सकता है, बाघ अभ्यारण्य पूछ सकता है और बर्ड सेंचुरी पूछ सकता है, ठीक है। तो ये सारा हम सब एक बार में ही देख लिए ताकि आपको याद रहे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर आठ, जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन संविधान के सातवीं अनुसूची के किस सूची का विषय है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर संघ सूची, दूसरा है राष्ट्र सूची, तीसरा है समवर्ती सूची और चौथा है अपशिष्ट सूची।
तो एट का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर समवर्ती सूची। समवर्ती सूची का मतलब होता है जिसमें राज्य और केंद्र दोनों मिलकर कानून बनाए, उसको समवर्ती सूची कहते हैं, ठीक है। तो संविधान के अनुसूची अनुसूची सात के अंतर्गत वर्णित विषयों को तीन सूची, संघ सूची संघ सूची का मतलब हो गया जिसमें सिर्फ केंद्र सरकार ही नियम बनाती हो, जैसे केंद्र सरकार के अंतर्गत जो भी चीजें आती है वो संघ सूची में आएगी। जैसे विदेश नीति, तो कोई राष्ट्र डिसाइड नहीं करता है कि विदेश नीति में क्या होगा, हमको चीन के साथ कैसा रिलेशन रखना चाहिए, ये तो भारत सरकार डिसाइड करती है, तो संघ सूची हो गया। लेकिन अगर पुलिस की बात करें तो पुलिस राज्य सूची में आ जाएगा, क्योंकि पुलिस का हक राज्य पर है। समवर्ती सूची में जैसे आप हेल्थ हो गया, शिक्षा हो गया, ये सारा कुछ किसमें आता है, समवर्ती सूची में आता है। जनसंख्या नियंत्रण ये भी समवर्ती सूची में आता है कि यहाँ पे राज्य और केंद्र दोनों मिलकर काम करती है। जैसे आयुष्मान कार्ड केंद्र सरकार की योजना है, लेकिन उसमें Bihar सरकार भी तो कार्य कर रही है, तो दोनों मिलकर कर रही है, इसलिए स्वास्थ्य किसमें आता है, समवर्ती सूची में आता है, ठीक है। तो अपशिष्ट विशेष संघ को प्रदान किए गए हैं। समवर्ती सूची में कुछ कुछ बात आप याद रख लीजिए जो बार बार एग्जाम में दिखेंगे आपको। तो दंड विधि जिसके अंतर्गत ऐसे सभी विषय जो भारतीय दंड संहिता आईपीसी के अंतर्गत आता है, पशुओं के प्रति क्रूरता का निवारण, कीमत नियंत्रण, वन जीव जंतुओं और पक्षियों का संरक्षण, विद्युत, समाचार पत्र, पुस्तकें और मुद्रालय, और जन्म मरण सांख्यिकी जिसका मृत्यु रजिस्ट्रीकरण है। तो ये सारा बात किसमें आता है, समवर्ती सूची में। ये सब इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में आता है। वैसे तो बहुत लंबी लिस्ट है, बहुत लंबी लिस्ट है, उतना आपको याद लेकिन नहीं रखना है, तो ऐसे ही पढ़ते पढ़ते याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा नौ। काइगा परमाणु संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर तमिलनाडु, दूसरा है उत्तर प्रदेश, तीसरा है मध्य प्रदेश और चौथा है कर्नाटक। तो नाइन का सही आंसर हो जाएगा option number four Karnataka. Karnataka is the right answer. चलिए देखते हैं हम सब भारत के प्रमुख परमाणु संयंत्र, ये सारा बारह का बारह आपको याद रहना चाहिए। पहला हो गया कुम्हरिया, ये हरियाणा में है। दूसरा हो गया रावत भाटा, राजस्थान में है। तीसरा हो गया ककरापर, बहुत बार एग्जाम में आया है, गुजरात में है। चौथा हो गया तारापुर, महाराष्ट्र में है। पांचवा हो गया जैतपुर, महाराष्ट्र। छठा भी हम सब देखे ही काइगा, कर्नाटक। सातवां है नरोरा, बहुत बार एग्जाम में आया है, नरोरा उत्तर प्रदेश में है। एट है हरिपुर, पश्चिम बंगाल। नाइन है चुटका, ये मध्य प्रदेश में है। दस है कोववाड़ा, ये आंध्र प्रदेश में है। ग्यारह है कलपक्कम, ये तमिलनाडु में है। और ट्वेल्व है कुंडनकुलन, ये भी तमिलनाडु में है। तो ये बारह प्रमुख परमाणु संयंत्र है जो एग्जाम में बार बार रिपीट होता है। ये स्टैटिक जीके के अंतर्गत पढ़ाया जाता है, क्योंकि मैं ऑलरेडी आप सबको पढ़ा चुका हूं हंड्रेड टॉपिक फिक्स जीके में, ठीक है। प्लेलिस्ट बना होगा, जाकर देख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर होगा आपका दसवां। भारतीय मानक समय की यामोत्तर नहीं गुजरती है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर आंध्र प्रदेश से, दूसरा है छत्तीसगढ़ से, तीसरा है महाराष्ट्र से और चौथा है उत्तर प्रदेश से। तो दस का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा नंबर महाराष्ट्र से।
आइए देखते हैं कि भारत का मानक समय कहां से गुजरती है। तो भारत के पांच राज्य से होकर मानक यमोत्तर गुजरती है, जिसमें है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। इसकी आईएसटी की गणना उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर स्थित घंटाघर से की गई है। साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर के आधार पर की जाती है। भारत में एक ही टाइम जोन है। सबसे ज्यादा टाइम जोन आपको रसिया में मिलेगा, लगभग ग्यारह के आसपास, ठीक है। तो यहां से गुजरेगा देशांतर रेखा, ये मान लेते हैं ये भारत है और यहां से गुजरेगा आपका देशांतर रेखा। समझ में आ गया होगा I hope. चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अगर उनमें यानी विद्रोहियों में से एक भी योग्य नेता निकला होता तो हम सदा के लिए हार जाते। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संबंध में उपरोक्त टिप्पणी किसने की? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर लॉर्ड केनिंग, दूसरा है जॉन लॉरेंस, तीसरा है टी आर होम्स और चौथा है लॉर्ड डफरिन। तो इलेवन का सही आंसर हो जाएगा दूसरा number John Lawrence. John Lawrence के समय एक कार्य किया गया था। अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में भारत एवं यूरोप के बीच प्रथम समुद्री टेलीग्राम सेवा शुरू इन्हीं के कार्यकाल में हुआ था। एक इसमें महत्वपूर्ण व्यक्ति है लॉर्ड केनिंग अठारह सौ छप्पन से बासठ तक। यह कंपनी अंतिम गवर्नर जनरल और भारत के पहले वायसराय थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय लॉर्ड केनिंग गवर्नर जनरल था। यूरोपीय सेना द्वारा श्वेत विद्रोह अठारह सौ उनसठ में हुआ था, तो यही शासनकाल कर रहे थे भारत में। भारतीय विधि संहिता इन्हीं के सामने आई थी अठारह सौ उनसठ में। भारतीय दंड संहिता अठारह सौ इकसठ का निर्माण भी इन्हीं के कार्यकाल में हुआ था। तो ये पांच पॉइंट लॉर्ड केनिंग से बहुत ही महत्वपूर्ण पर्सनालिटी है। और जॉन लॉरेंस के समय क्या हुआ था तो वो हम सब देख लिए, समुद्री टेलीग्राम सेवा शुरू किया गया था। सेशन पसंद है तो सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को। क्वेश्चन नंबर अब बढ़ते हैं हम सब ट्वेल्व की ओर। निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पटना सिटी में पीर अली के नेतृत्व में हुए विद्रोह को दबाया था? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मेजर मैकडोनाल्ड, दूसरा है मेजर विसेंट आयर, तीसरा है कैप्टन ली ग्रैंड और चौथा है कमिश्नर टेलर। तो ट्वेल्व का सही आंसर हो जाएगा option number four commissioner Taylor. आप सबको पता है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारत के अलग अलग क्षेत्र में हुआ था, तो कहां से किनके द्वारा नेतृत्व किया गया था वो हम सब इस चार्ट में देख लेते हैं। तो दिल्ली से बहादुर शाह जफर द्वारा नेतृत्व किया गया था और इस विद्रोह को दबाया था निकलसन और हडसन ने। कानपुर से तात्या टोपे और नाना साहेब द्वारा नेतृत्व किया गया, कैंपबेल ने इसे दबा दिया। लखनऊ से बेगम हजरत महल और बिरजिस कादिर ने किया था, कैंपबेल ने इसे भी दबा दिया। जगदीशपुर यानी हमारे Bihar से आरा डिस्ट्रिक्ट में जगदीशपुर है, कुंवर सिंह और अमर सिंह, मेजर विलियम टेलर ने आ, इस विद्रोह को दबा दिया था। उसके बाद फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्ला कैंपबेल ने इसे दबाया था और उसके बाद इलाहाबाद से लियाकत अली, इस इनके विद्रोह को कर्नल नील ने दबाया था। ठीक है, तो ये अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह है और दो तीन और बच गया, वो सब हम आगे जान जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरहवां और आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न, चेकमेट, विशप तथा गैम्बिट शब्द का संबंध किस खेल से है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर खो खो, दूसरा है शतरंज, तीसरा है क्रिकेट और चौथा है हॉकी। तो तेरह का सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा नंबर शतरंज।
आइए कुछ खेल और उससे संबंधित शब्द को समझते हैं हम सब। तो सबसे पहले हम सब जानते हैं कुश्ती के प्रमुख शब्दावली। तो heave, bull, colour, dead weight, gate, aversion, agent, monkey mark, ये कुश्ती के प्रमुख शब्दावली हैं। खो खो खेल के प्रमुख शब्दावली कौन कौन है? Change, chaser, limits, lobby, middle lane और सेंटर लेन, ठीक है। शतरंज के प्रमुख शब्दावली कौन कौन से हैं? Checkmate, king, queen, rooks, bishop, knight, pawn, gambit और कैंसिलिंग। कबड्डी के प्रमुख शब्दावली कौन कौन से हैं? तो राइडर, बाल्क लाइन, सांस तोड़ना, रेड और स्ट्रगल, ठीक है। तो ये याद रखेंगे आप सब, कुछ खेल से प्रमुख शब्दावली बहुत बार एग्जाम में आया है। तो ये डिस्कशन आपको कैसा लगता है ये आप फीडबैक दे सकते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स खुला रहता है तो जरूर आप सब कमेंट करें कि अच्छा लग रहा है कि खराब लग रहा है, ठीक है। और प्रश्न जो है वो बहुत ही फ्रेंडली है, एग्जाम फ्रेंडली है, बार बार एग्जाम में दिखेगा ये सारा प्रश्न, इसलिए इसको हल्के में नहीं लेंगे। जब आप एग्जाम देके आएंगे तो जीके जीएस से लगभग इसमें 80 से 90 प्रतिशत प्रश्न यही इसी वाले सीरीज से रहेगा, ये मैं बोल रहा हूं, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और एक लाइक कर लेंगे, ठीक है। आर्टिकल का वीडियो जल्दी प्रकाशित किया जाएगा और एनसीईआरटी सीरीज भी जल्दी प्रकाशित किया जाएगा, तो आप सब तैयार हो जाइए उसके लिए भी। Thank you so much.